नमस्कार दोस्तों, Laparoscopic Surgery का यूरोलॉजी में प्रयोग, इस बारे में कई मरीजों के कई सवाल भी होते हैं, कई धारणाएँ होती हैं, उनको उनकी सोच ऐसी होती है कि पता नहीं ये सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा। एग्जैक्टली Laparoscopic Surgery है क्या, उसकी भी जानकारी बहुत कम मरीजों को होती है। तो अगर यूरोलॉजी की बात की जाए तो उसमें Laparoscopic Surgery किडनी के विभिन्न ऑपरेशन जैसे कि किसी ट्यूमर का पूरा रिमूवल या किडनी का पूरा रिमूवल, लैप्रोस्कोपिक रेडिकल या सिंपल नेफ्रेक्टमी जिसको कहते हैं, इसमें होता है। किडनी और किडनी की नली के जॉइंट पे अगर कोई रुकावट है जिसको ठीक करना है, लैप्रोस्कोपिक पाइलोप्लास्टी जिसे कहते हैं। इसके अलावा प्रोस्टेट कैंसर से पीड़ित जो मरीज हैं जिनमें पूरी तरह से प्रोस्टेट को निकालना है, जिसको रेडिकल प्रोस्टेटेक्टमी कहते हैं। पेशाब की नली में कोई बड़ा स्टोन फंसा हुआ है जिसको कि दूरबीन विधि से निकालना है, जिसको लैप्रोस्कोपिक यूरेट्रोलिथोटमी कहते हैं। पेशाब की थैली का कोई हिस्सा निकालना है जिसको लैप्रोस्कोपिक पार्शियल सिस्टेक्टमी कहते हैं। इस तरह के विभिन्न ऑपरेशनों में Laparoscopic Surgery का प्रयोग किया जाता है। तो इस तकनीक के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं इसको परफॉर्म कैसे किया जाता है। Laparoscopic Surgery में यूजुअली पेट के निचले हिस्से में एक पतली सी सुई डालकर पेट में गैस भरी जाती है। इसको वीरेज नीडल कहा जाता है और जिस अंग पे आप ऑपरेट करने वाले हैं उस हिसाब से इस सुई को पेट के अंदर डाला जाता है। जब ये सुई पेट के अंदर चली जाती है तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस को कनेक्ट कर दिया जाता है और पेट में गैस भर दी जाती है। इस गैस को इसलिए भरा जाता है क्योंकि हमें काम करने की जगह मिल सके, पेट फूल जाए और हमें काम करने की जगह मिल सके। एक बार पेट फूल जाता है तो फिर एक स्पेशल 2 3 4 जिस हिसाब से ऑपरेशन है उस हिसाब से स्पेशल पोर्ट्स जो है हमारे पेट के अंदर डाले जाते हैं। इन पोर्ट्स के द्वारा जो लैप्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उपकरण हैं, वो पेट के अंदर डाले जा सकते हैं ताकि आपका जो urologist है वो आपके अंग पे ऑपरेशन कर पाए। तो इसमें एक स्पेशल तरह की दूरबीन होती है। ये दूरबीन लैप्रोस्कोपिक दूरबीन जो है वो पेट के अंदर जाती है, जिससे अंदर के सारे जो अंग हैं वो आपके सर्जन को क्लियरली दिखते हैं। इन दूरबीनों में मैग्निफिकेशन भी होता है, जो अंग नॉर्मल साइज से कई गुना बड़ी साइज में आपके सर्जन को दिखते हैं ताकि वो अच्छी तरह से आपका ऑपरेशन कर पाए। दूसरा, कुछ स्पेशल डाई वगैरह के प्रयोग से खून की नसें जो सप्लाई कर रही हैं उस अंग को, वो अलग अलग से दिखी, देखी जा सकती हैं।
कुछ लैप्रोस्कोपिक सर्जरीज में थ्री डायमेंशनल व्यूज़ भी देखने को मिलते हैं, यानी डेप्थ भी दिखती है, कितनी दूर या पास है कोई चीज़, वो भी नज़र आती है। तो ये है Laparoscopic Surgery की तकनीक। अब कई लोगों का सवाल होता है कि जैसे यूरोलॉजी के अन्य ऑपरेशन हैं दूरबीन वाले, T U R P, T U R B T, V I U, जो प्रोस्टेट वगैरह के साधारण ऑपरेशन हैं, उनमें और Laparoscopic Surgery में क्या डिफरेंस है? तो मैं यहाँ क्लियर करना चाहूँगा कि जितने भी ये यूरोलॉजी के मिनिमली इन्वेजिव ऑपरेशन हैं जो कि पेशाब के रास्ते से होते हैं, वो एक नेचुरल ओरिफिस टेक्निक, यानी मूत्रमार्ग के अंदर से ही हम दूरबीन को डालकर नेचुरल जो हमारा पेशाब का रास्ता है उसी के अंदर से हम दूरबीन को डालकर ऑपरेशन कर रहे हैं। Laparoscopic Surgery में इसके विपरीत हम पेट में कुछ छेद बना रहे हैं और उसमें गैस भरकर फिर ऑपरेशन कर रहे हैं। तो हालांकि इनके फ़ायदे नुकसान लगभग एक जैसे होते हैं, लेकिन ये अपने एक दूसरे से डिफरेंट भी हैं। तो आइए जानते हैं Laparoscopic Surgery के फ़ायदे क्या हैं। फ़ायदों की अगर मैं बात करूं तो जो पुराने ज़माने में ऑपरेशन होते थे, किडनी वगैरह के ज़्यादा ऑपरेशन, ज़्यादातर ऑपरेशन जो है एक पेट के साइड के हिस्से में बड़ा सा चीरा लगाकर होते थे। तो इस बड़े चीरे का नुकसान ये होता था कि मरीज़ को एक तो दर्द भी ज़्यादा होता था, घाव से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशन जैसे कि घाव का ठीक तरीके से नहीं भरना, घाव में हर्निया हो जाना, टाँके पक गए, इन्फेक्शन हो रहा है, हॉस्पिटल में सात दिन तक रुकना पड़ रहा है, फिर घर पे जाके भी रेस्ट करना पड़ रहा है। ये ओपन का ज़माना जब था तो ओपन सर्जरी में इस तरह की प्रॉब्लम सामने आती थी। ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स जो है Laparoscopic Surgery में बहुत हद तक कम इंसिडेंस है इसका, यानी कि दर्द भी बहुत कम होता है, घाव जल्दी से भर भी जाता है, हर्निया के इंसिडेंस भी बहुत कम होते हैं, यानी कि ओवरऑल कॉम्प्लिकेशन रेट ड्रास्टिकली कम हो गए हैं जब से हमने ओपन सर्जरी से स्विच किया है Laparoscopic Surgery की तरफ। Laparoscopic Surgery की खास बात एक ये भी है कि ड्यूरेशन ऑफ हॉस्पिटल स्टे, यानी कि मरीज जो है हॉस्पिटल में कितना रहेगा वो बहुत कम हो गया है। जहां ओपन सर्जरी में मरीज एक एक हफ्ते तक हॉस्पिटल में रहता है, वहीं Laparoscopic Surgery में एक से दो दिन में ही हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाते हैं मरीज। इसके अलावा अपने नॉर्मल दिनचर्या की एक्टिविटीज़ या काम पे लौटने की जो अवधि है वो Laparoscopic Surgery में बहुत कम है। दूसरा, ओवरऑल कॉम्प्लिकेशन रेट्स, क्योंकि विजन हमारा बहुत मैग्नीफाइड होता है, हम अच्छी तरह से इंटरनल स्ट्रक्चर्स को देख पाते हैं, इस वजह से कॉम्प्लिकेशन रेट्स भी Laparoscopic Surgery में काफ़ी कम होते हैं।
अब कुछ लोगों का ये भी सवाल होता है कि Laparoscopic Surgery और रोबोटिक सर्जरी में क्या फ़र्क है। रोबोटिक सर्जरी में क्या होता है कि एक कंसोल होता है, अलग से सर्जन एक कंसोल पे बैठा होता है, जैसे वीडियो गेम का कंसोल आपने देखा होगा या कोई भी कंसोल देखा होगा, इसमें एक स्क्रीन लगी रहती है और उसमें कुछ फिंगर डालने के लिए, सर्जन के फिंगर्स डालने के लिए कुछ नॉब्स होते हैं और उस पर सर्जन बैठकर अंदर की सर्जरी परफॉर्म करता है। ऑपरेशन थिएटर उसके पास ही होता है, उसके अंदर रोबोट होता है, रोबोटिक भुजाएं जो हैं वो पेशेंट के अंदर होती हैं और जिस तरह से सर्जन अपने फिंगर्स को मूव कर रहे हैं उसी तरह की मूवमेंट जो है रोबोटिक भुजाओं की जो आगे इंस्ट्रूमेंट्स हैं उस पर वो मूवमेंट्स वन इस टू वन के रेशियो में सिंपल वो प्रतिबिंबित होती हैं। वो मूवमेंट जैसा मूवमेंट सर्जन कर रहा है उसी तरह का मूवमेंट जो है वो रोबोटिक भुजाएं भी करती हैं। तो बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि रोबोटिक सर्जरी यानी ऑपरेशन तो रोबोट करेगा, ऐसा नहीं है। जो सर्जन ही ऑपरेशन करते हैं और जिस तरह की मूवमेंट्स वो करते हैं उसी तरह की मूवमेंट जो है वो रोबोट भी रिफ्लेक्ट करता है। और रोबोटिक सर्जरी में कुछ स्पेशल फ़ायदे हैं। इसमें एक एक तो three D vision by default होता है, यानी कि थ्री डायमेंशनल, यानी जो सर्जन है वो डेप्थ में भी चीज़ों को देख सकता है, यानी दूर या पास कितनी है चीज़ें वो उसमें खासकर अच्छी तरह से नज़र आती है। दूसरा होता है कि जैसे हमारा रिस्ट होता है जो किसी भी तरह घूम सकता है, रिस्ट जॉइंट जो है कहीं भी आगे पीछे गोल किसी भी तरह से घूम सकता है, तो रोबोटिक इंस्ट्रूमेंट्स में भी इसी तरह का एक एंडो रिस्ट होता है जिसकी सात डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है और वो किसी भी डायरेक्शन में गोल, आगे पीछे, प्रोनेशन, सुपाइनेशन इस तरह की मूवमेंट्स कर सकता है। ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है पेशेंट के शरीर के अंदर अगर ऐसा आप कर पा रहे हो तो सर्जिकली एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है और इससे कॉम्प्लिकेशन रेट्स काफ़ी कम हो जाते हैं। तो ये था minimally invasive surgery, laparoscopic surgery के बारे में। इससे जुड़े आपके अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।